Hey guys, welcome back to the channel TMV हम हादर हैं आपके लिए एक और amazing facts से भरी वीडियो को लेकर और आज हम बात करेंगे बहुत ही जादा interesting topic पर although मैं बहुत time से ये वीडियो करना चाहता था क्योंकि इतनी interesting है वीडियो, इतने facts हैं इस चीज के लिए इस चीज से related की आप जब सुनेंगे तो शयद आप भी हराम राजेंगे although हम इस muscle का इतना जादा use करते हैं over the time कि अगर ये muscle कहीं चली बंद हो जाए तो हमारा जो life and span है वो खतम सा हो जाता है so आज बात करेंगे हमारे strongest muscle part की ये strongest muscle हमारे जो body में होती है उसके बारे में till the time I am coming back आप लोग guess कीजिए, comment box में ज़रूर बताएए कि आप लोगोंने क्या guess कि ये कौन सी muscle part है जो हमारी body की सबसे strongest होती है आप guess करिए, मैं आभी आता हूँ so video शुरू करने से पहले मैं आप लोग को तहे दिल से धन्यवाद करना चाहता हूँ we are now the family of 100 plus members और subscriber अच्छे rate पर बढ़ें although हो सकता है कि बहुत लोगों के लिए छोटा सा number हो पर जो last month में हमने महनत की है आपने उसको दिल से सरहा है और अपना प्यार दिया है we want कि यह जो प्यार है यह जो लगाव है आपका हमारे चैनल के साथ वो ऐसी बना रहे so 100 है अभी 100 के कब हो जाएंगे हम लोग को पता भी नी चलेगा so if you like our videos या कुछ चीन चाहते हैं आप हमसे या कुछ चाहते हैं कि हम कुछ और नया ले करें कुछ नया ट्राइ करें so do hit the like button और comment box में हमें जरूर पता दा कि हम लोग क्या क्या कर सकते हैं उसके बारे में so I hope आपने अभी तरह guess कर लिया होगा वो muscle part या वो body part जो हमारी body में सबसे strongest होता है so अगर आपने guess किया है back अगर आपने guess किया थाए अगर आपने guess किया है biceps या फिर कुछ और तो आपको लोग को बता दूँँ आप पूरी तरह से गलत हैं हमारी body का सबसे strongest muscle कुछ और नहीं बलकि आपका brain होता है जी हां आपका brain जो कि आपकी पूरी body को चला रहे है आज उसी से related कुछ बात करेंगे उसके इर्दगेर्द बने हुए कुछ interesting fact और उसके around बने हुए कुछ myth although ये video दो पार्ट में आएगा पहले ही बता देता हूँ आपको क्योंकि first part में अगर आपको हम ये बता रहे हैं कि उससे related facts क्या है तो second part में हमारा ये करतबे बनता है कि आपको जरूर बताएं कि उसको train करना कैसे है mind एक ऐसा muscle है जो अगर fail हो जाए तो आपकी human life वही की वही खतम हो जाती है although आप लोगों को शायर लगता होगा कि जब आप सोते हैं तो आपका mind भी rest करता है जबकि आपका mind उस time पे सबसे ज़ादा active होता है as compared to जब आप walk करते हैं आप खाना खाते हैं जब आप कोई एक task perform कर रहे होते हैं ऐसी ही और कुछ facts related है ये वीडियो तो चलिए शुरू करते हैं इसके बारे में और और amazing facts लेकर रहे हैं आपके लिए about the most important body part or the most strongest body part of the human body here we are यहां पर हम जो बात कर रहे हैं वो strongest muscle का मतलब यह नहीं है जो 20 kilo weight उठाले जो 30 kilo weight उठाले या जो आपकी body को कहीं न कहीं लेके चलता है so eventually mind ही एक अकेला ऐसा muscle है जो अगर नहीं होगा तो आप कुछ भी नहीं है आपकी chest पे weight उठाने से आपको नहीं है आपको अपने legs की वज़ा से नहीं है आपको जो main function है वो सारा का सारा brain का है so that's why यह जो है उस strongest muscle of your body है so although मैंने एक fact आपको पहले ही बता दिया कि आपकी body और आपका mind जो है वो सबसे ज़्यादा work करता है जब आप सो रहे होते हैं mostly सबसे ज़्यादा नहीं as in compared to जब आप walk कर रहे होते हैं उससे भी ज़्यादा आपका mind तब work करता है जब आप eventually सो रहे होते हैं so यह था हमारा fact number one so the fact number two is although आपके brain का जो weight है वो आपकी body का सिरफ 3% होता है but eventually यह आपकी body के 30% blood को use करता है yes 30% blood जो है आपकी body का वो आपके brain के द्वारा use किया जाता है so आप सोच सकते हैं eventually कितना powerful होता है यह brain although आप लोग को पता होगा कि हमारा जो brain है वो neuron cells से बना होता है so ऐसी study थी by the neuroscience जितने भी facts है इसका जो link है यह जहां से मैंने facts उठाए है यह जहां से हमने थोड़ी बहुत help लिया so that यह video को clear बनाया जा सके और आपके लिए जो facts है वो बहुत जादा clear रखे जा सके उसके लिए हमने कुछ research पढ़ी कुछ research अपने end से भी की है so that आपको यह facts और जादा clear हो सके so eventually आपकी body और आपका mind वो इतना जादा current यानि neurons इतने जादा current जो है वो बनाते हैं in a day कि वो एक light bulb को for 24 hours जलाने के लिए पूरी होती है भार के college में एक study हुई जहां पर पढ़ाया गया कि जहां पर research करके यह निकाला गया कि आपके जो mind से यानि आपके जो brain की activity होती है अगर उसे track करें तो जिन लोग को नहीं पता मैं उन्हें पता दूँ कि आपके mind की activity या उससे निकलने वरी कुछ तरंगे उनको जो scan किया जाता है या उन्हें read किया जाता है उसे करें FMRI इसकी description या इस word के बारे में जो पूरा नाम है वो यहां आपके screen पर आ रहा होगा यहां पर या side पर तो यह study आपके mind की activity को पढ़ती है और कहीं न कहीं आपको यह पताती है कि आपकी mind की activity यानि आपके brain की activity eventually बहुत जादा unique होती है it's as compared to uniqueness इसकी compare करी जाए तो यह आपके fingerprints की तरह unique होती है यानि एक study जिसमें सो लोग पर यह test किया गया FMRI और उसमें यह पता लगाया गया कि उन सबकी जो activities थी brain की activities ही वो उतनी ही unique थी जितने आपके fingerprints unique होते है बहुत सारे लोग को यह भी लगता होगा कि mind जो है वो neuron cells और उनी से ही बना होता है but eventually ऐसा नहीं है mind में eventually बहुत सारे ऐसे cells होते हैं जो उसको बनाते हैं उसके बारे में जितनी भी detail है वो सबको description box में है एक बहुत ज़ादा amazing fact है जो मुझे पूरी study और पूरे research के duration में सबसे ज़ादा जिसने प्रभावित किया है वो यह है कि eventually आपका जो brain है वो आपके ancestor से जो है ancestor से जो है वो कहीं ना कहीं 10 से 30% तक smaller size का होता जा रहे आप लोगों ने शैद कहानियों में सुनाओगा है चाहे वो महाराना परताब हो चाहे वो कोई बड़े बड़े दिगज हो सबकी height होती थी 10 फूर्ट but eventually scientist ने यह पता लगाया कि in past 10,000 years क्योंकि हम लोग की जो रुजाती है वो इतने सालों से तो है तो इतने सालों में 10,000 साल की जो last की study है उसमें यह पता लगाया है scientist ने कि eventually ancestors जो थे उनकी height भी कम होती जा रही है तो हमारे brain का size भी कम होता रही yes you heard it right हमारे brains जो है वो दीरे दीरे छोटे होते जा रहे है cause हमारी जो height है जो average height है वो भी बहुत कम होती जा रही है इंडिया में कहीं लोग जो जितने भी warriors थे आपने देखा होगा जब आप museums वगारा विजिट करते हैं eventually वहाँ पे इतनी बड़ी बड़ी तलवारे होती हैं इतने बड़े बड़े उनके arms होते हैं वैपन्स होती हैं so eventually पहले लोग बहुत जादा टॉल होती थे तो body बड़ी होती थी size बड़ा होता था so eventually diet भी बड़ी होती थी और इसी सब चीजों से उनका mind भी बड़ा होता था अगर आपकी mom आपको बच्पन में बहुत सारा खाना किलाती थी उसका एक सबसे बड़ा reason यह होता था although हमारे जितने भी पूरबश थे उन लोगों को इतने जादा science की backing तो नहीं थी but eventually उन्हें कुछ चीजें ऐसी पता थी जो कि बहुत जादा helpful थी जो कि scientists अब आके उसको experiment करते हैं और आके मानते हैं उन में से एक चीज जो mind से related थी वो यह कि बच्पन में आपकी half of the energy आपका mind ही consume कर जाता है इसलिए recommend किया जाता है कि वो almonds खाएं ऐसी चीजें जिसमें oil होता है और जो आपके brain को healthy रखती है so although यह था last but not the least fact about our video so video कैसा लागा हमें comment box में ज़रूर पताएगा although जादा मैं कभी भी stress नहीं करता हूं video को although detail में बना सकते हैं हम video को but majorly जो motive होता है वो आपको interesting facts से filled करने का होता है so that आप लोग कुछ चोटे मोटे time में जो है वो quickly कुछ एक fact कुछ ऐसा चीज सीख लें जो आपको eventually कहीं न कहीं help जरूरू प्रूरू so यह था हमारा first part of this video यहीं पर इसको end करते हैं second part में हम लेके आएंगे कि how you can train your brain इसके बारे में इससे related exercises क्या है इससे related food कौन से है और इससे related और क्या क्या चीज़ें आप कर सकते हैं for a healthy human mind और healthy human brain क्योंकि यह हमारा एक ऐसा मसल है जो अगर fail हो जाए तो इनसान कुछ नहीं कर सकते हैं और क्या क्या activities जो है वो improve कर सकती है हमारे brain को so सब कुछ लेके हैंगे इसके second part of the video में till then take care TMV signing off for now we'll see you on the another side